Hello and welcome to my channel. मेरा नाम है जया पांडे और आज हम UP Board Class 12th के prose के फोर्थ चैप्टर Home Coming का फिफ्थ पार्ट पढ़ने वाले हैं। तो अगर आपने इसके पहले के पार्ट्स नहीं पढ़े हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल पे उसे पढ़ लीजिए और इस चैप्टर को पढ़ने से पहले इसकी वर्ड मीनिंग को अच्छे से देख लीजिए ताकि आपको ये और अच्छे से समझ में आए। तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं।
Yet it is at this very age when in his heart of hearts a young lad most craves for recognition and love, and he becomes the devoted slave of anyone who shows him consideration, but none dare openly love him, for that would be regarded as undue indulgence and therefore bad for the boy. So, what with scolding and chiding, he becomes very much like a stray dog that has lost his master. तो ये जो पैराग्राफ है इसमें जो राइटर है वो हमें बता रहे हैं कि येट यानी कि फिर भी, it is at this way यानी कि ये जो है एक उम्र की, अ, ऐसी, मतलब ये जो अवस्था होती है वो ऐसे उम्र की अवस्था होती है, व्हेन यानी कि जब, इन his heart यानी कि उसके हृदय में, of hearts a young lad यानी कि एक युवा लड़के के उसके हृदय में, यानी कि जिस प्रकार एक युवा लड़के का हृदय होता है उसी प्रकार से उसका भी हृदय है। तो यहाँ पे बता रहे कि, अ, फिर भी यह एक, अ, उस उम्र की अवस्था है जब जो उसका हृदय है जो कि एक युवा लड़के का हृदय है। मोस्ट क्रेव्स, मोस्ट यानी कि ज्यादातर, क्रेव्स यानी कि प्रबल इच्छा होना, for recognition and love, recognition, uh, recognition का मतलब होता है पहचान, एंड लव यानी कि प्रेम। तो कह रहे हैं कि, अ, ये जो ऐसी उम्र है, इस उम्र में उसका जो हृदय है जो कि एक युवा लड़के का हृदय है, ठीक है, उसमें ज्यादातर जो प्रबल इच्छा होती है वो या तो पहचान के लिए होती है और थोड़े प्रेम के लिए होती है। यानी कि इस अवस्था में बच्चों को या किसी को भी केवल, अ, पहचान और प्रेम की ही जरूरत पड़ती है। And he becomes the devoted slave, and यानी कि और, ही बिकम्स, बिकम्स यानी हो जाना, और जो वो लड़का है वो हो जाता है द डिवोटेड स्लेव। डिवोटेड का मतलब होता है वफादार, स्लेव यानी कि सेवक, यानी कि, अ, वो जो, अ, व्यक्ति होता है, जो बच्चा होता है, वो एक वफादार सेवक बन जाता है ऑफ एनी वन यानी कि किसी का भी, एनी वन यानी किसी का। Who shows him consideration, who यानी कि जो, शोज यानी दिखाता है, हिम यानी उसे, कंसिडरेशन का मतलब होता है ध्यान, यानी कि जो उसके प्रति अपने ध्यान को दर्शाता है या दिखाता है कि हम, अ, तुम्हारी, अ, चिंता करते हैं, तुम्हारी केयर करते हैं, तो वो जो बच्चा होता है, वो जो ये व्यक्ति होता है जो उसकी तरफ ध्यान देता है, उसका वो जो बच्चा होता है वो एक वफादार सेवक बन जाता है। But none dare openly love him, but यानी कि लेकिन, नन डेयर यानी कि कोई भी, नन यानी कोई भी, डेयर यानी कि साहस नहीं, यानी कि कोई भी साहस नहीं करता है, ओपनली यानी कि खुले तरीके से, लव हिम यानी उसे प्यार करने का, यानी कि उसके घर में भले कितने ही लोग हैं लेकिन इस अवस्था में कोई भी खुले तरीके से उससे प्यार करने की का साहस नहीं करता है। For that would be regarded as undue indulgence, for यानी कि uh, के लिए, यानी कि क्योंकि हम बोल सकते हैं, that would be regarded, that would be यानी कि वो होगा, रिगार्डेड यानी हम कह सकते हैं कि मतलब माना जाएगा, एज यानी कि जैसे, अनड्यू यानी अनावश्यक, इंडल्जेंस का मतलब होता है कि विलासिता या फिर अतिभोग, यानी कि या फिर कोई ऐसी चीज जो कि बिल्कुल भी जरूरी ना हो। तो हम ये कह सकते हैं कि कोई भी उसे खुले दिल से या फिर खुले तरीके से प्यार करने का साहस नहीं करता है, क्योंकि उसे लगता है कि ये बिल्कुल अनावश्यक जो है, मतलब इस चीज को, इस प्रेम को एक अनावश्यक विलासिता माना जाएगा और बच्चे को इस चीज की आदत पड़ जाएगी, वो बिगड़ जाएगा इस तरीके से। And therefore bad for boys, और एंड यानी और, there for यानी कि इसलिए, बैड यानी कि बुरा होगा, फॉर the boy यानी कि लड़के के लिए। तो वो ऐसा मानते हैं कि जो ये प्रेम हम दिखाएँगे वो न सिर्फ अनावश्यक विलासिता होगी बल्कि उस लड़के के लिए भी बुरा होगा। So what with scolding and chiding, so यानी कि तब, what with यानी कि क्या होगा, स्कोल्डिंग एंड चाइडिंग, स्कोल्डिंग यानी स्कोल्डिंग चाइडिंग का मतलब होता है डांट फटकार, यानी कि तब डांट फटकार की हम जो बात करते हैं तो उस वक्त क्या होगा डांट फटकार में, he becomes very much like a stray dog. He यानी कि वह, बिकम्स यानी कि हो जाएगा, वेरी मच यानी कि अत्यधिक, लाइक यानी जैसे, अ स्ट्रे डॉग यानी कि जिस प्रकार गली के कुत्ते होते हैं, आ, मतलब जो या फिर खो गए होते हैं या फिर अलग रहते हैं। तो कह रहे कि जब मतलब डांट फटकार की जब बात आती है तो उसके बाद जो बच्चा है वो एक गले के कुत्ते के समान हो जाएगा। That has lost his master, that यानी कि जिसने, हैज लॉस्ट खो दिया हो, his master, his यानी उसका, मास्टर यानी कि मालिक, यानी कि वो एक ऐसे आ, आ, मतलब डांट फटकार के बाद वो एक ऐसे अवस्था में आ जाएगा कि वो बिल्कुल ही एक गली के या फिर छोड़े हुए कुत्ते के समान हो जाएगा जिसने अपने मालिक को खो दिया हो। तो चलिए इस पैराग्राफ को एक बार और देख लेते हैं। Yet it is at the way age when in his heart of hearts, यानी कि यद्यपि या फिर भी यह एक ऐसी उम्र की अवस्था है जब उसका जो हृदय है of hearts of a young lad, जो कि एक, एक यंग लैड यानी कि एक युवा लड़के का हृदय है, most craves for recognition and love, यानी कि ज्यादातर इसमें प्रबल इच्छा होती है पहचान और प्रेम के लिए।
And he becomes the devoted slave of anyone, और वो किसी भी व्यक्ति का वफादार सेवक बन जाता है, who shows him consideration, जो उसके प्रति अपने ध्यान को दर्शाता है। But none dare openly love him, लेकिन किसी का भी साहस नहीं होता है कि वो उसे खुले दिल से प्रेम करे। For that would be regarded as undue, undue indulgence, यानी कि क्योंकि, अ, जो हम मतलब उसको उस व्यक्ति को लगता है कि जब हम उसको खुले दिल से प्रेम करेंगे तो वो एक अनावश्यक, अ, विलासिता या फिर आदत के समान होगी। And therefore bad for the boy, और वो उस लड़के के लिए भी इसीलिए वो खराब होगा, क्योंकि वो विलासिता यानी कि एक ऐसी आदत मतलब जो छूटी ना जा सके, एक तरह से हम एडिक्शन कह सकते हैं। तो वो कह रहे हैं कि, अ, ये जो प्रेम है वो उस लड़के के लिए विलासिता के समान होगी और जो कि उसके लिए खराब होगा। So what with the scolding and chiding, तो अब बात करते हैं कि क्या होगा डांट फटकार की, डांट फटकार के बारे में क्या होगा। He becomes very much like a stray dog, तो कह रहे हैं कि डांट फटकार के बाद वो बिल्कुल ही एक गली के या फिर रोड के कुत्ते के जैसा हो जाएगा। That has lost his master, जिसने अपने गुरु को या फिर अपने मालिक को खो दिया है। तो इस पैराग्राफ में जो राइटर है वो हमें बता रहे हैं कि ये उसकी उम्र की यानी कि चौदह वर्ष की जो उम्र है ये वो अवस्था होती है जो कि, अ, उसका हृदय जो होता है वो एक युवा लड़के का हृदय होता है जो कि ज़्यादातर प्रेम और पहचान के लिए यानी कि, अ, उसकी रिस्पेक्ट की जाए, उसकी इज्जत की जाए, उससे प्यार किया जाए, उससे कोई भी चीज़ अच्छे से कहा जाए, इसके लिए उसका दिल जो है वो प्रबल इच्छा रखता है। और कोई भी ऐसा व्यक्ति जो उसके प्रति अपने प्यार को या अपने ध्यान को दर्शाता है वो उसका एक, अ, वफादार सेवक बन जाता है। लेकिन इस अवस्था में कोई भी खुलकर उसको, अ, प्रेम अपना नहीं दिखा पाता है, क्योंकि उसे ऐसा लगता है कि ये एक अनावश्यक विलासिता के समान होगी और इसलिए वो उस लड़के के लिए भी खराब होगा। तो अब हम बात करें अगर, अ, डांट फटकार की, तो डांट फटकार की वजह से जो बच्चा है वो एक गली के या फिर रोड के कुत्ते के समान हो जाएगा जिसने अपने गुरु को या अपने मालिक को खो दिया हो। तो अगली पैराग्राफ को पढ़ते हैं। For a boy of fourteen his own home is the only paradise. To live in a strange house with strange people is little short of torture, while the height of bliss is to receive the kind looks of women and never to be slighted by them. कह रहे कि for a boy of fourteen, यानी कि फॉर यानी के लिए, अ boy यानी एक लड़के, यानी एक लड़के के लिए, ऑफ फोर्टीन यानी कि जो चौदह वर्ष का हो, his own, his यानी उसका, ओन यानी खुद का, यानी कि जो उसका खुद का होम यानी घर है, इज यानी है, the only यानी कि केवल एकमात्र, पैराडाइज यानी स्वर्ग, यानी कि एक चौदह वर्ष के बच्चे के लिए उसका खुद का घर ही उसका स्वर्ग है। टू लिव यानी कि रहना, इन यानी में, अ स्ट्रेंज यानी कि एक विचित्र, हाउस यानी घर, यानी कि एक विचित्र से घर में रहना, विथ स्ट्रेंज पीपल यानी साथ स्ट्रेंज यानी कि विचित्र पीपल यानी लोग, यानी विचित्र लोगों के साथ। तो कह रहे हैं कि एक विचित्र घर में विचित्र लोगों के साथ या फिर एक अनजान घर में अनजान लोगों के साथ रहना is little short of torture. Is यानी कि है लिटिल यानी कि थोड़ा, शॉर्ट यानी हम इसको भी थोड़ा ही कह सकते हैं, ऑफ टॉर्चर, टॉर्चर यानी कि अत्याचार, यानी कि ये एक प्रकार का शॉर्ट को हम एक प्रकार के रूप से भी कह सकते हैं, यानी कि एक प्रकार का टॉर्चर है, यानी कि अत्याचार है। While the height of bliss, while यानी कि यद्यपि या के समय, द हाइट, हाइट यानी कि होता है शिखर, ऑफ ब्लिश, ब्लिश यानी आनंद, यानी कि अब इसके अलावा जो एक आनंद का जो शिखर है, इज यानी कि है, टू रिसीव यानी कि ग्रहण करना, द काइंड लुक्स यानी कि दया, दया से भरी हुई नजरें, ऑफ वुमेन यानी कि एक महिला की। अब वो महिला उसकी माँ हो सकती है, उसकी बहन हो सकती है। तो वो ये कह रहे कि मतलब इसमें राइटर बता रहे कि जो उसकी खुशी है, जो उसका आनंद है, उसका शिखर है कि उसका शिखर इसमें है कि एक महिला यानी कि कोई भी महिला जो है उसके प्रति दया की भावना दिखाए, उसके प्रति दया के नजरों से देखे। And never to be slighted by them, and never और नेवर यानी कि कभी नहीं, to be to be slighted यानी कि छोटा दिखाना या छोटा के, uh, कर देना उसे, बाय देम यानी कि उनके द्वारा, यानी कि एक लड़के के लिए, एक बच्चे के लिए जो <clears throat> खुशी का शिखर होता है वो इसमें होता है कि जो जहाँ पे भी वो रह रहा है वहाँ जो महिला है वो उसके प्रति दया की भावना को दिखाएँ और कभी भी उस घर के लोग उसे छोटा महसूस न होने दें। तो चलिए इसे एक बार और देख लेते हैं। फॉर अ boy ऑफ फोर्टीन यानी कि एक चौदह वर्ष के लड़के के लिए, his own house is the only paradise, उसका खुद का घर ही एकमात्र स्वर्ग है। To live in a strange house with strange people यानी कि एक विचित्र से घर में रहना, वो भी एक विचित्र लोगों के साथ, is little short of torture, वो एक प्रकार का अत्याचार है। While the height of bliss is to receive the kind looks of a woman, और इसके अलावा जो खुशी का जो आनंद का जो शिखर है वो है कि को, वो महिला जो है जिसके साथ वो रह रहा है वो उसके प्रति दया की भावना रखें और दयापूर्ण तरीके से उन्हें उसे देखें और उससे मतलब अपने प्रेम को प्रकट करे कि भाई हाँ तुम अच्छे हो, तुम एक अच्छे बच्चे हो। And never to be slighted by them, और कभी भी उनके द्वारा उसे छोटा महसूस न कराया जाए। तो ये जो पैराग्राफ है इसमें जो राइटर है वो हमें बता रहे हैं कि एक चौदह वर्ष का जो बालक होता है उसके लिए उसका खुद का घर ही उसका स्वर्ग होता है, और विचित्र लोगों के साथ रहना, वो भी एक अनजान घर में अनजान लोग, तो उसके लिए ये एक तरीके का अत्याचार होता है। और उसे खुशी तब होती है कि जिसके साथ भी वो रह रहा हो, वो लोग मतलब या फिर वो महिला हो या फिर कोई भी व्यक्ति जो है वो उन उसके प्रति एक दया की भावना को रखें और उसे कभी भी छोटा महसूस ना होने दे या अपने से कम महसूस ना होने दे।
तो चलिए अगले पैराग्राफ को देखते हैं हैं। It was anguish to Phatik to be the unwelcome guest in his aunt's house, despised by the elderly woman and slighted. On every occasion, if she ever asked him to do anything for her, he would be so overjoyed that he would overdo it, and then she would tell him not to be so stupid, but to get on with his lessons. तो ये जो पैराग्राफ है इसमें जो राइटर है वो हमें बता रहे कि it was anguish it यानी कि यह वॉज यानी था एंग्विश यानी कि एक मनोव्यथा तो phatik यानी phatik के लिए, यानी कि phatik के लिए ये एक बहुत ही अलग किस्म की मनोव्यथा है, दुख है। To be unwelcome to be यानी कि होना अनवेलकम यानी कि जिसका स्वागत ना किया गया हो, यानी कि अनवांछित, यानी कि कोई ऐसा व्यक्ति जिसकी इच्छा ना हो घर में रहने की। गेस्ट यानी कि मेहमान, यानी कि phatik के लिए एक बहुत ही दुख भरी मनोव्यथा थी कि वो एक अनचाहा मेहमान था इन his aunts house उसके मामी के हाउस यानी घर में। Despised by the elderly women despised का मतलब होता है अपमानित, यानी कि अपमानित महसूस करता था वो by this elderly women by यानी कि द्वारा दिस यानी इस एल्डरली वुमेन यानी कि इस वृद्ध महिला या फिर बड़ी महिला। तो ये जो वयस्क या फिर बड़ी महिला थी, उनके द्वारा उसे अपमानित महसूस होता था एंड स्लाइटेड और छोटा महसूस कराया जाता था या फिर कम महसूस कराया जाता था। ऑन एवरी ओकेजन ऑन यानी पर एवरी यानी कि प्रत्येक ओकेजन यानी मौके, यानी कि हर मौके पर। यानी कि phatik के लिए एक बहुत ही दर्दनायक मनोव्यथा थी कि वो अपने मामी के घर में एक अनवांछित मेहमान था और उसे हर क्षण, हर मौके पर उस बड़ी महिला के द्वारा अपमानित महसूस होता था और उनके द्वारा उसे हमेशा छोटा महसूस होता था। If she ever asked if यानी कि यदि शी यानी कि वह एवर आस्क्ड यानी कि कभी भी पूछती थी या कहती थी हिम यानी उसे टू do anything यानी कि कुछ भी करने के लिए फॉर हर यानी उनके लिए, यानी कि कभी भी जो phatik की मामी है वो अगर उसे अपने लिए या फिर मतलब घर के लिए कोई भी काम करने को कहती थी he would be so overjoyed he यानी कि वह वुड बी यानी हो जाता था सो ओवरजॉयड यानी कि इतना ज़्यादा खुश। यानी कि वो जब भी भी कुछ कहती थी कोई काम उसको करने के लिए तो वो इतना ज़्यादा खुश हो जाता था that he would that यानी कि की he would यानी कि वह वुड यानी शायद ओवर do it यानी कि अत्यधिक उस चीज़ को कर देता था। जैसे कि अगर हम कह रहे हैं कि कोई काम करो तो वो इतना ज़्यादा खुश हो जाता था कि वो उस चीज़ को और ज़्यादा कर देता था। एंड then और तब she would tell him she यानी कि वह वुड टेल हिम यानी कि वो उसे कहती थी not to be यानी कि न बने सो स्टूपिड यानी इतना ज़्यादा सो यानी इतना स्टूपिड यानी कि बेवकूफ़। यानी कि वो जब भी उससे कोई काम करने को कहती थी वो इतना ज़्यादा खुश हो जाता था कि वो उसको और अधिक अत्यधिक कर देता था। तो इस वक्त वो उसे कहती थी कि तुम बेवकूफ़ मत बनो। But to get on with his lessons, but यानी लेकिन, टू गेट ऑन यानी कि जारी रखे या फिर करे, विथ his lessons यानी उसका काम, यानी कि जो भी उसका काम है वो उस पर ध्यान दे, बेवकूफ़ी न करे। तो इस पैराग्राफ को एक बार और देख लेते हैं। It was anguish to Phatik to be unwelcome guest in his aunt's house, यानी कि phatik के लिए एक बहुत ही बड़ी मनोव्यथा थी कि वो अपने मामी के घर में एक अनचाहा मेहमान आ, हो गया था। Despised by this elderly women and slighted, यानी कि वो इस आ, आ, महिला के द्वारा अपमानित व अपने आप को छोटा महसूस करता था ऑन एवरी ओकेजन, यानी कि प्रत्येक मौके पर। If she ever asked him to do anything for her, अगर वो कहती थी उससे अपने लिए कुछ भी करने के लिए, he would be so overjoyed that he would overdo it. वो इतना खुश हो जाता था कि वो उस चीज़ को और ज़्यादा अत्यधिक रूप से कर देता था। And then she would tell him not to be so stupid, और तब वो उसे कहती थी कि तुम इतने ज़्यादा बेवकूफ़ मत बनो। But to get on with his lessons, लेकिन वो उससे कहते थे कि वो अपने काम पर ध्यान दे, अपने पढ़ाई पर और बाकी चीज़ें जो करता है उस पर ध्यान दे। तो ये जो पैराग्राफ इसमें जो राइटर है वो बता रहे हैं, phatik की मनोव्यथा को व्यक्त करते हुए बता रहे हैं कि phatik जो है बहुत अपने आप को दुखी महसूस करता था, क्योंकि उसे ऐसा लगता था कि वो अपने मामी के घर में एक अनवांछित या फिर ऐसा मेहमान है जिसे वो नहीं चाहते हैं। उसे उस बड़ी महिला यानी कि अपने मामी के द्वारा हर एक मौके पर अपमानित महसूस होता था और उसे छोटा महसूस होता था। और जब भी वो कोई भी कार्य उसको कहती थी अपने लिए करने को, तो वो इतना ज़्यादा खुश हो जाता था कि वो उस कार्य को अत्यधिक रूप से कर देता था। और तब वो उससे कहती थी कि तुम इतने ज़्यादा बेवकूफ़ मत बनो, अपना काम करो। तो चलिए हम अगले पैराग्राफ को देख लेते हैं। The cramped atmosphere of neglect in his aunt's house oppressed Phatik to, uh, so much that he felt that he could hardly breathe. He wanted to go out into the open country and feel his lungs and breathe freshly, uh, freely. But there was no open country to go to, surrounded on all sides by Calcutta houses and walls. He would dream night after night of his village home and long to be back there. He remembered the glorious, uh, night of his sorry, uh, he remembered the glorious meadow where he used to fly his kites, kite all day long. The broad river bank where he would wander about the livelong day singing and shouting for joy. The narrow brook where he could go and dive and swim at, at any time he liked.
तो इस पैराग्राफ में हम phatik का जो मतलब अब अब वो थक चुका था, अब वो परेशान हो गया था इस चीज़ से, इस अनदेखेपन से तो अब आगे की उसकी जो क्या परिस्थिति होती है उसके बारे में हमें राइटर बता रहे हैं कि द क्रैम्प्ड एटमॉस्फेयर, क्रैम्प्ड का मतलब होता है तंग, तो कह रहे कि जो ये तंग एटमॉस्फेयर यानी वातावरण था ऑफ नेग्लेक्ट यानी कि उपेक्षा का, यानी कि ये जो उपेक्षा का तंग वातावरण था in his aunt's house, in यानी में हिज आंट्स यानी उसकी मामी के हाउस यानी घर में, तो कह रहे कि उसकी मामी के घर में ये जो उपेक्षा का जो तंग वातावरण था, ऑप्रेस्ड phatik, ऑप्रेस्ड का मतलब होता है उत्पीड़ित, यानी कि उसने उत्पीड़ित कर दिया phatik को, सो मच यानी कि इतना ज्यादा, दैट ही फेल्ट, दैट यानी कि की, ही यानी वह फेल्ट यानी महसूस करता था, that he could hardly breathe, that यानी कि ही कुड यानी वह आ, कर सकता है, हार्डली यानी कि मुश्किल से, ब्रीद यानी सांस लेना, यानी कि आ, ये जो उपेक्षा का जो तंग वातावरण था उसकी मामी के घर में, उसने phatik को इतना ज़्यादा उत्पीड़ित कर दिया, उत्पीड़ित कर दिया कि phatik को अब ऐसा महसूस हो रहा था कि वो बहुत ही कठिन तरीके से ही सांस ले पा रहा है, मतलब उसे ऐसा लग रहा था कि अब उसे सांस भी नहीं आ रही है। He wanted to go out, he यानी वह वांटेड यानी चाहता था, टू गो आउट बाहर जाना, इनटू द ओपन कंट्री यानी कंट्री का यहाँ पे मतलब देश नहीं होगा, यहाँ पे हम कंट्री का मतलब स्थान कह सकते हैं, नहीं खुला जगह कह सकते हैं। तो कह रहे हैं कि वो चाहता था कि वो खुले जगह में बाहर जाए, and feel his lungs, and यानी और फील यानी महसूस, फिल यानी कि भरे, हिज यानी उसके लंग्स यानी फेफड़ों को, यानी कि वो चाहता था कि वो खुले जगह पर जाए और अपने फेफड़ों को भरे, यानी कि खुली हवा से अपने फेफड़ों को भरे। एंड ब्रीद फ्रीली, एंड यानी और, ब्रीद यानी कि सांस ले, फ्रीली यानी खुले तरीके से। तो कह रहे कि जो phatik की मामी के घर का जो माहौल था, जो उसे उपेक्षा का माहौल मिल रहा था, उससे वो इतना ज़्यादा उत्पीड़ित महसूस करने लगा कि उसको लग रहा था कि वो बहुत मुश्किल से ही सांस ले पा रहा है, यानी उसे लग रहा था कि वो सांस ही नहीं ले पाएगा। वो बाहर जाना चाहता था खुले जगह पर और अपने फेफड़ों में जो खुली हवा है उसे भरना चाहता था, एंड ब्रीद फ्रीली और खुले तरीके से सांस लेना चाहता था। But there was no open country, but यानी लेकिन, there was वहाँ था, नो यानी कि नहीं, ओपन कंट्री यानी कि खुली, यानी पे वहाँ पे कोई भी खुली जगह नहीं थी टू गो टू जहाँ वो जा सके, यानी कि जगह तो सब जगह होती है लेकिन वहाँ पे कोई भी ऐसा खुला स्थान नहीं था जहाँ पर वो जा सके। सराउंडेड यानी कि घिरा हुआ, ऑन ऑल साइड यानी चारों तरफ से, by Calcutta houses and walls यानी कि कलकत्ता के घर और दीवारों से, यानी कि वो जहाँ पे भी रहता था वहाँ पे चारों तरफ घर ही थे, तो वो चारों तरफ से कलकत्ता के मतलब घर से और दीवारों से घिर चुका था।
He would dream, ही यानी कि वह, वुड यानी, अ, करना या फिर, अ, शायद भी हो सकता है, ड्रीम इसका मतलब होता है सपने देखना, यानी कि वो, अ, जो है सपने देखता रहता था नाइट आफ्टर नाइट, यानी कि हर रात, यानी एक रात के बाद वो उसको हर रात जो है वो सपने आते थे। ऑफ his village, of यानी कि के, हिज यानी उसके विलेज यानी कि उसके गांव के, होम यानी घर, यानी कि उसके गांव में जो उसका घर था, हर रात उसको उसके सपने आते थे। And long to be back there, long का मतलब यहाँ पे लंबा नहीं होगा, लॉन्ग का मतलब यहाँ पे होगा इच्छा रखना, यानी कि वो चाहता था टू बी बैक यानी वापस जाना, देयर यानी वहाँ। अब वो चाहता था कि वो जो है अपन, उसका जो गांव का घर है वहाँ पे वापस चला जाए, यानी कि अब यहाँ पे वो बता रहे हैं कि वो चारों तरफ वो जो है खुले जगह पर जाना चाहता था, लेकिन वहाँ पे कोई भी खुली जगह नहीं थी। वो चारों तरफ से जो है कलकत्ता के जो घर है और उनकी दीवारें उन, उनसे घिरा हुआ था, और उसको हर रात जो है वो सपने आते थे उसके गांव के घर के, और वो चाहता था कि वो वहां पे वापस चला जाए। He remembered the glorious meadow, he यानी कि वह, रिमेम्बर्ड यानी उसे याद आ रहा था, याद आती थी द ग्लोरियस मेडो। ग्लोरियस, अ, का मतलब होता है कि तेजस्वी या फिर खुशनुमा, मेडो यानी कि चारगाह, चरागाह यानी जहाँ पे खुला जो मैदान होता है उसको चरागाह कहते हैं। कह रहे हैं कि उसको जो है उसको याद आती थी जो तेजस्वी चरागाह थी, where he use to fly, where यानी कि जहाँ पे ही यानी कि वह यूज टू फ्लाई यानी कि उड़ाया करता था, his kite यानी उसकी पतंग, यानी कि उसे वो चरागाह याद आता आता था जहाँ पे वो अपनी पतंग उड़ाया करता था, ऑल डे लॉन्ग यानी कि पूरे दिन भर। The broad river, the broad यानी कि चौड़ी, रिवर बैंक यानी नदी का किनारा, यानी कि उसे वो चौड़े नदी का किनारा याद आता था। वेयर he would wonder यानी कि वेयर यानी जहाँ पर ही वुड यानी कि वो जाता था, वंडर यानी घूमने, यानी कि जहाँ पे वो घूमता रहता था, about the live long day यानी कि पूरे दिन, दिन भर, singing and shouting for joy, singing यानी गाते हुए, शाउटिंग यानी चिल्लाते हुए, फॉर जॉय यानी कि खुशी में, यानी कि उसे जो है, अ, उसका वो जो चौड़ी नदी का किनारा है वो याद आता था जहाँ पे वो, अ, दिन भर घूमता रहता था, वहाँ पे गाता रहता था और चिल्लाता रहता था खुशी में। द नैरो ब्रुक यानी कि जो पतली सी सकरी सी नदी थी, ब्रुक यानी होता है नदी, नैरो यानी पतली या सकरी, तो यानी कि जो पतली सी नदी थी, वेयर ही कुड गो यानी जहाँ पे वो जाया करता था, एंड डाइव, और डाइव यानी गोते लगाना यानी कि कूदना पानी में, तो और वहाँ पे वो गोते लगाया करता था, एंड स्विम और तैरता था, एट एनी टाइम यानी कि एट एनी टाइम का मतलब होता है किसी भी समय, ही लाइक यानी जिस समय उसे पसंद हो, यानी कि उसको जो है उसके जो गांव का जो, अ, खुला मैदान था, जो चरागाह था, उसे वो याद आता था जहाँ पे वो अपनी पतंग उड़ाया करता था दिन भर। उसको नदी का किनारा याद आता था जहाँ पे वो दिन भर गाते हुए चिल्लाते हुए खुशी में घूमता रहता था। उसे वो पतली सी नदी याद आती थी जहाँ पे वो जाता था और गोते लगाता था और तैरता रहता था जब उसे मन करे तब।
तो चलिए इसको एक बार और देख लेते हैं। The cramped atmosphere of neglect, यानी कि जो उपेक्षा का जो तंग वातावरण था, इन his aunts house, उसके मामी के घर में, ऑप्रेस्ड phatik सो मच, उसने phatik को इतना ज़्यादा उत्पीड़ित कर दिया, that he felt that he could hardly breathe, तब उसे लगता था कि वो शायद ही सांस ले पाए। He wanted to go out into the open country, वो चाहता था कि वो खुले जगह पर जाए, एंड फिल his lungs, और अपने फेफड़ों में ताज़ी हवा को भरे, एंड ब्रीद फ्रीली, और खुले तरीके से सांस ले। But there was no open country to go, लेकिन कोई भी खुली जगह नहीं थी जाने के लिए। Surrounded on all sides by Calcutta houses and walls, यानी कि हर तरफ से जो कलकत्ता के घर थे और उनके जो दीवारें थे उससे वो घिरा हुआ था। He would dream night after night of his village home, यानी कि वो हर रात्रि के बाद वो जो है हर रात वो अपने गांव के घर के बारे में आ, आ, सपने देखता था। And long to be back there, और वो चाहता था कि वो वहाँ वापस चला जाए। He remembered the glorious meadow, यानी कि उसे वो जो वहाँ का तेजस्वी चरागाह था उसे याद आता था। Where he used to fly kites, जहाँ पे वो पतंगे उड़ाया करता था ऑल डे लॉन्ग, यानी कि दिन भर। द ब्रॉड रिवर बैंक, यानी कि जो चौड़ा नदी का किनारा था वो उसे याद आता था। Where he would wander about, जहाँ वो घूमता रहता था। द लाइव लॉन्ग डे, यानी दिन भर, singing and shouting for joy, यानी कि गाते हुए और खुशी में चिल्लाते हुए। द नैरो ब्रुक, यानी कि जो पतली सी नदी थी उसकी याद उसे आती थी। वेयर ही कुड गो, यहाँ जहाँ पे वो जाता था, एंड डाइव, गोते मारता था, and swim at any time he liked, और जिस भी समय उसे मन हो, जिस बस आ, समय उसे पसंद हो, उस वक्त वो वहाँ पे तैरता था। तो ये जो पैराग्राफ है इसमें पता चल रहा है कि जो phatik के मामी के घर का जो तंग वातावरण था उपेक्षा का, उससे जो phatik है वो उत्पीड़ित हो गया। उसे अब ऐसा लगने लगा था कि वो अब सांस भी नहीं ले पाएगा। वो चाहता था कि वो एक खुले मैदान में, खुली जगह पर बाहर जाए, अपने फेफड़ों में ताज़ी हवा को भरे, खुले तरीके से सांस ले, लेकिन वहाँ पे कोई भी खुली नहीं जगह थी, क्योंकि चारों तरफ जो है वो कलकत्ता के बड़े बड़े घर और दीवारें जो थी उससे वो घिर गया था। वो उसको हर रात जो है अपने घर के, अपने गांव के घर के सपने आते थे। वो वहाँ पे वापस जाना चाहता था। उसको उसके गांव का जो तेजस्वी चरागाह है वो याद आता था, जहाँ पे वो अपने पतंग को उड़ाया करता था दिन भर। उसको वो जो नदी का किनारा है वो याद आता था, जहाँ पे वो दिन भर नाचते हुए खुशी में और चिल्लाते हुए घूमता रहता था। उसको वो पतली सी नदी याद आती थी जहाँ पे वो जाता था, गोते लगाता था और दिन भर, मतलब जब उसे मन करे तब वो तैरता रहता था। तो चलिए।
मेरा वीडियो देखने के लिए thank you so much. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और मेरे चैनल का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक करें ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूँ आपको एक नोटिफिकेशन चला जाए। और अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी कन्फ्यूजन है या कोई भी सजेशन हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। मैं ज़रूर कोशिश करूँगी कि आपके कॉमेंट के जवाब दूँ। Thank you so much मेरा वीडियो देखने के लिए।